नमस्कार, TV9 डिजिटल में आपका स्वागत है। मैं हूं विष्णु शंकर, मेरे साथ हैं TV9 हिंदी के एग्जीक्यूटिव एडिटर पंकज कुमार जी। आज बात बिहार की। हम सभी जानते हैं कि रामनवमी के दिन जो बिहार राज्य में हिंसा भड़की sasaram और nalanda ज़िलों में, उसको लेकर राज्य में विपक्ष ने राज्य की महागठबंधन सरकार को आड़े हाथों लिया है और कहा है कि सरकार दंगों को रोकने और उसके बाद उत्पन्न स्थिति से निपटने में असफल रही है। अभी रमज़ान चल रहा है, पवित्र महीना है और ऐसे में जो इफ्तार होती है उसमें नेतागण भी पहुंचते हैं। ऐसे ही एक इफ्तार में मुख्यमंत्री Nitish Kumar भी पहुंचे थे और वहां पर जैसा आप देख पा रहे हैं हमारे पीछे तस्वीर लगी, ऐसी एक तस्वीर जहां Nitish Kumar मुख्यमंत्री बैठे थे वहां पर लगी हुई थी। इसको लेकर भी राज्य में काफ़ी बवाल हो गया है। आज पंकज जी से बातचीत की शुरुआत इसी बात से करेंगे कि ये बवाल भला क्यों हो रहा है।
देखिए, बवाल होने की वजह यह है <clears throat> कि sasaram और nalanda, nalanda मुख्यमंत्री का गृह जिला है और 2016 में भी वहां दंगे हो चुके हैं।
जी। जी। जी।
अब सवाल यह है कि ये सारी जगहें जो कि बेहद सेंसिटिव मानी जाती हैं, वहां पर पुलिस प्रशासन फेल क्यों रहा? क्या इंटेलिजेंस फेलियर था या प्रशासनिक फेलियर था? ये तो विपक्ष के नाते किसी भी सियासी पार्टी की जिम्मेदारी है कि वो इस पर सवाल उठाए कि लॉ एंड ऑर्डर का समस्या क्यों हुआ, दंगे क्यों हुए।
जी।
ये एक बड़ा सवाल है। और वो दंगे चाहे जहां भी हों, बंगाल में हो, दिल्ली में हो, बड़ोदरा में हो या फिर बिहार में हो, सियासी पार्टी की जिम्मेदारी है कि वो इस पर सवाल उठाए। इसलिए सवाल उठ रहे हैं। और ख़ास तौर पर मुख्यमंत्री Nitish Kumar को घेरने की कोशिश इसलिए भी की गई है क्योंकि जिस तरह का की तस्वीर दिखाई जा रही है उसमें यह साफ झलक रहा है कि उनकी मंशा क्या है। लाल किला, आप जानते हैं लाल किले पे प्रधानमंत्री का जाना होता, 15 अगस्त को भाषण देते हैं और झंडा फहराया जाता है।
15 अगस्त को भाषण होता है।
अब सवाल ये उठने लगा है कि आपका गृह प्रदेश जल रहा है, लॉ एंड ऑर्डर की भीषण समस्या है, साथ ही साथ ये दंगे हो रहे हैं, आप उसको कंट्रोल करने में कामयाब नहीं है, तो जाहिर तौर पर विपक्ष सवाल उठा रहा है और विपक्ष का सवाल उठाना लाजमी भी है। इसलिए भी सवाल उठने शुरू हो गए क्योंकि रामनवमी के एक दिन बाद ही, आपको ध्यान होगा, शनिवार की शाम को गृह मंत्री पटना पहुंचे और फिर उनको sasaram जाना था और sasaram में उनकी सभा नहीं हो पाई।
जी। बिल्कुल।
और सभा नहीं हो पाई उसकी वजह यह थी कि वहां पे 144 इम्पोज कर दिया गया। तो नवादा में उन्होंने भाषण दिया और नवादा में उन्होंने भी कह दिया कि ये जो दंगाई है, आप 2024 में 40 के 40 सीटें बीजेपी को जिताइए, हम इनको सीधा कर देंगे, इस तरह के टर्मिनोलॉजी का प्रयोग किया।
जी।
सवाल यह है कि 2024 में चुनाव है, बिहार का 40 सीट भी इंपॉर्टेंट है। Nitish Kumar जी भी टोपी पहन करके एक वर्ग को आकर्षित करने की कोशिश कर रहे हैं और बीजेपी भी अपने तरीके से अपने वोटर्स को एड्रेस कर रही है। लेकिन ये तो सियासी ड्रामा चलेगा, वो जायज भी है, वो मान लीजिए पॉलिटिक्स का हिस्सा है। लेकिन बड़ा सवाल ये है कि जहां कहीं भी दंगे होते हैं, चाहे बीजेपी रूल्ड स्टेट में हो, चाहे Nitish Kumar रूल्ड स्टेट में हो, वहां पर प्रशासन को लेकर के, एडमिनिस्ट्रेशन को लेकर के और चीफ मिनिस्टरशिप को लेकर के निश्चित तौर पर सवाल उठेंगे और इसलिए सवाल उठ रहे हैं। लेकिन <clears throat> कहते ना कि दाल में तड़का, तड़का इसलिए लग गया क्योंकि इस सब के बीच Nitish Kumar जी इफ्तार की पार्टी कर रहे हैं और वो भी पार्टी कर रहे हैं और उसके पीछे लाल किला का बैकग्राउंड है। तो सवाल यही पूछा जा रहा है कि आपसे आपका गृह जिला तो संभल नहीं रहा, देश क्या संभालेगा।
पंकज जी, आगे बढ़ें इसके पहले जरा बिहार में जो स्थिति व्याप्त है उसको लेकर कुछ राजनीतिक प्रतिक्रियाएं मिली हैं, वो सुनते हैं। सबसे पहले शुरुआत कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता निखिल आनंद की वक्तव्य से।
रोम जल रहा था और नीरो बंसी बजा रहा था। बिहार में आग लगा हुआ है, दंगा भड़का हुआ है, अपराध चरम पर है और Nitish Kumar जी लाल किले के बैकड्रॉप में मौलाना टोपी पहनकर जश्न इफ्तार मना रहे। Nitish Kumar ठीक मोहम्मद बिन तुगलक की भूमिका में नजर आ रहे हैं।
आप देखिए कि Nitish Kumar जो है उन पे कोई रिमोर्स ही नहीं है, उनको कोई तकलीफ ही नहीं हो रही उनको। कल इफ्तार की पार्टी में चले गए, टोपी सर पर पहन लिए, शॉल पहन लिए। अरे कुछ तो हमदर्दी दिखाते, गम दिखाते। और वो आरजेडी का जो नेता है वो कहता है कि ट्वीट कर दिया। अरे भाई जबान से बोलो ना, कंडेम करो। तो ये पूरी खुली साजिश है कि बीजेपी इस तरह से ये जो राइट हुआ है बिहार में उसके जरिए से वो अपना कंसोलिडेशन करना चाहते हैं और Nitish Kumar और तेजस्वी यादव ये चाहते हैं कि मुसलमानों को बिहार के हमेशा उनके दिलों में खौफ पैदा कर दिया जाए।
देखो, मैं Nitish Kumar जी से सिर्फ इतना कहूंगा कि ये इफ्तार की नौटंकी इन्हें बंद करना चाहिए। पूरे बिहार में दंगों को इनने प्रश्रय दिया, झुलसाने का काम किया, गले लगाकर पीठ में छुरा घोंपने का जो नीतीश जी का वहां कर स्वांग है।
मध्य प्रदेश के मंत्री नरोत्तम मिश्रा अभी बात कर रहे थे बिहार में हुए दंगों के बारे में। पंकज जी, आ, हमने देखा है कि जब जब आ, देश के किसी राज्य में चुनाव वगैरह होते हैं तो इस तरह से अशांति फैलाने की कोशिश होती है, दंगे वगैरह कई बार हो जाते हैं। 2024 अब बहुत दूर नहीं है लोकसभा का चुनाव, ऐसे में इस समय इस तरह का दंगा होना सिर्फ बिहार में नहीं और भी कई राज्यों में दंगा हुआ, महाराष्ट्र में हुआ, गुजरात में हुआ और बंगाल में हुआ, तो इसे महज संयोग माना जाए या उससे ज़्यादा बड़ा कोई राजनीतिक प्रयोग?
देखिए, ये दंगा कोई पहली बार तो हुआ नहीं है, और अगर ये वजह भी है कि इलेक्शन से पहले दंगा कराया जाता है तो मुझे लगता है कि सरकार को और भी सजग होने की जरूरत है, चाहे कोई भी, चाहे बीजेपी की सरकार हो, चाहे ममता बनर्जी की सरकार हो, चाहे Nitish Kumar की सरकार हो। ये तो समझना पड़ेगा कि चुनाव पास में है तो उससे पहले जो भी मिसचीफ करने की कोशिश है वो की जा सकती है, इसलिए ज़्यादा अलर्ट रहने की ज़रूरत है। अब सवाल ये उठता है कि अगर इस तरह की बात होती है तो इसके लिए जिम्मेदारी किस पे ठहराई जाएगी? जिम्मेदारी तो एडमिनिस्ट्रेटर पे ही ठहराई जाएगी, अब सब जिसकी सरकार है।
जिसकी सरकार है।
अब समझिए कि जो निखिल आनंद कह रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि मोहम्मद बिन तुगलक, बड़ा इंटरेस्टिंग है क्योंकि मोहम्मद बिन तुगलक किस लिए जाने जाते हैं? दिल्ली से दौलताबाद और दौलताबाद से दिल्ली। उन्होंने राजधानी बदलने की कोशिश की थी। Nitish Kumar के बारे में वो इसी तरीके के शब्द का प्रयोग इसलिए कर रहे हैं कि कभी एनडीए का हम, कभी महागठबंधन, फिर एनडीए, फिर महागठबंधन। लेकिन इस बार अमित शाह के जाने के बाद जिस तरीके से अमित शाह ने यह कह दिया कि नीतीश के लिए दरवाजा बंद है, आप समझिए कि जो जेडीयू पिछले कुछ समय से चुपचाप पड़ी थी, बीजेपी को उस तरीके से टारगेट नहीं कर रही थी, क्योंकि मैं कुछ इंसिडेंट्स याद दिलाता हूं।
जी।
तमिलनाडु में मजदूरों के साथ बदमाशी हुई, उस पे तेजस्वी का स्टैंड कुछ और था, बीजेपी के नेता मिले और उसके बाद एक डेलीगेशन भेज दिया गया। हुआ क्या, क्या नीतीश बीजेपी के करीब आना चाहते हैं? छठ के दरमियान खरना का प्रसाद खाने किन के पास पहुंच गए? संजय मयूख के पास, जो कि अमित शाह के बेहद करीब माने जाते हैं। तो ऐसे कई वाक्य हुए जिसको लेकर के, और तीसरी सबसे बड़ी बात कि राहुल गांधी पर नीतीश मुखर होकर के कुछ नहीं बोले, तो ऐसा लगने लगा कि क्या Nitish Kumar बहुत सद करके चल रहे हैं, दोनों रास्ता खुला रखना चाह रहे हैं, बीजेपी का दरवाजा को भी खोल के रखना चाहते हैं ताकि उनकी एंट्री वहां पर हो सके।
ऐसे तमाम कयास लगाए जा रहे थे, लेकिन इसी बीच अमित शाह का बिहार दौरा और उसके बाद ये कह देना कि इनके लिए दरवाजे बंद हो गए, जेडीयू को भी एग्रेसिव कर दिया और बीजेपी के नेताओं में जो ये सुगबुगाहट तेज थी कि नीतीश क्या कुछ करने वाले हैं, तो उनका कॉन्फिडेंस और बढ़ गया कि अच्छा है नीतीश को टारगेट करें। जाहिर तौर पर चुनाव है और चुनाव से पहले मुद्दे उठेंगे, बनाए जाएंगे, तैयार किए जाएंगे। और चूंकि nitish kumar को लाल किले के सामने दिखाया जा रहा है, शुक्र है उनको झंडा फहराते हुए नहीं दिखाया गया है, लेकिन ऐसा ये लाल किले से पहले के सामने बैठे हुए दिखाए जाने का मकसद ही बीजेपी ये लगा रही है कि दिवा स्वप्न छोड़ दे। वैसे मुझे, मैं नहीं मानता कि किसी भी काम में अगर आप महत्वाकांक्षाएं रखते हैं तो उसमें कौन सी गलत बात है। ठीक है, वो रियलिस्टिक होना चाहिए।
बिल्कुल बात है।
हाँ, उस पर सवाल उठ सकता है कि nitish kumar कैसे कुछ एमपीज के जरिए की मदद से प्रधानमंत्री बन सकते हैं, लेकिन हमारा इतिहास कहता है, एच डी देवगौड़ा आपको याद होगा, इंद्र कुमार गुजराल आपको याद होंगे, कई ऐसे लोग हैं जो प्रधानमंत्री बने। अगर उनकी महत्वाकांक्षाएं भी हैं तो गलत क्या है। लेकिन हाँ, लोगों की आकांक्षाएं बतौर जर्नलिस्ट हम nitish kumar से ये उम्मीद जरूर करेंगे कि वो जिस भी सूबे के सीएम हैं वहां बेहतर गवर्नेंस दें। कई साल तक उनके बेहतर गवर्नेंस मॉडल की चर्चा देश विदेश में भी होती रही है, लेकिन जी हाँ, लेकिन अभी जो एडमिनिस्ट्रेटिव फेलियर हुआ और खास तौर पर रामनवमी के बाद, और उस बीच में इस तरह का पिक्चर आना, वीडियो आना, निश्चित तौर पर यह सवाल तो उठाता ही है कि क्या nitish kumar अब थक रहे हैं, क्या nitish kumar फिट हैं, क्या उनके अंदर वो विल बचा है कि गवर्न कर सकें, और अगर स्टेट को रूल नहीं कर सकते ठीक से तो क्या वो प्रधानमंत्री बनने के लायक हैं।
2005 के बाद।
इस तरह के कई सवाल उठने लाजमी हैं, लेकिन विपक्ष लगातार इस मुद्दे को उठा करके और भुना करके एक टेम्पो सेट करना चाहता है, क्योंकि ये मत भूलिए बिहार का 40 सीट बेहद इंपॉर्टेंट,
बहुत इंपॉर्टेंट है। पंकज जी, आपको शायद मालूम होगा कि पटना में जनता दल यूनाइटेड की का जो दफ्तर है उसके सामने भी ऐसी एक तस्वीर लगी हुई है जिस पे ये लिखा हुआ है कि देश को आपका इंतज़ार है, nitish kumar जी के, के संदर्भ में।
नहीं, ये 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 तो काफी टाइम से, जब से ये महागठबंधन में गए हैं तब से इस तरह की बात उठ रही है और जेडीयू के तरफ से इस तरह के पोस्टर्स लगाए जा रहे हैं। ये बात ठीक है कि इनके नेता बीच-बीच में कहते रहते हैं कि हमारा कोई एम्बिशन नहीं है, लेकिन ये तो क्लियर है। आप नहीं, पर पार्टी क्या चाहती है?
वो कहते हैं कि हमारा कोई एम्बिशन नहीं है, उनके नेता कहते हैं कि इनको प्रधानमंत्री बनना चाहिए।
और, और सही बात यह है कि ये आरजेडी को भी सूट करता है। आरजेडी के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं उन्होंने पहले कह दिया कि nitish kumar को केंद्र की राजनीति करनी चाहिए, वो प्राइम मिनिस्टरशिप संभाले और तेजस्वी मुख्यमंत्री का पद संभाले। आरजेडी को पता है कि nitish kumar को केंद्र भेजा तो तेजस्वी सीएम हो जाएंगे और आरजेडी को सत्ता मिल जाएगी। तो दोनों की राजनीति को ये सूट करेगा ऐसा आरजेडी क्लेम करता है। लेकिन आप ध्यान करिए, जब अमित शाह पहुंचते हैं बिहार तो अमित शाह सीधा अटैक Nitish Kumar पर करते हैं और क्या कहते हैं कि Nitish Kumar लालू प्रसाद जी को ठग रहे हैं, आरजेडी को ठग रहे हैं, चूंकि वहां प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी खाली नहीं है, इस नाम पे वो समर्थन लिए जा रहे हैं कि भाई उधर खाली होगा या उधर हम चले जाएंगे और तब आपको सत्ता दे देंगे। लेकिन ये कब होगा? ये 2025 तक होगा, तब तक तो इनकी सरकार बनी रहेगी, ये सत्ता में कायम रहेंगे। तो ऐसे कई सवाल हैं जिसको लेकर के इन पर विपक्ष भी निशाना साधता है, आरजेडी की भी आवाज उठती रही थी, लेकिन फिलहाल कुछ दिनों में आप देखेंगे कि आरजेडी की आवाज दब गई है।
बिल्कुल
वजह यह है कि सीबीआई ईडी के रेड्स, और इस रेड की वजह से यह कहा जाने लगा है कि क्या आरजेडी के जो शीर्ष नेता, क्या वो <clears throat> जेल जाएंगे, क्या वो कानून के शिकंजे में होंगे, क्या उन पर लगाए गए आरोप साबित होंगे। ऐसे ऐसी कई तरह की बात है जो फिजा में है और जो आरजेडी को डिफेंसिव किए हुए है। इसलिए Nitish Kumar का जो सीएम का कुर्सी है वो बहुत सिक्योर्ड नजर आता है। अब सवाल ये उठता है कि इधर वैकेंसी नहीं होगी केंद्र में, तो Nitish Kumar इस सिचुएशन को बेहतर एक्सप्लॉइट करने में उनको महारत हासिल है और पिछले 22 साल से वो यही कर रहे हैं।
बिल्कुल जी।
वो जानते हैं कि कब किधर कैसे जाना है, लेकिन अमित शाह के वो बोल कि उनके लिए यहां का दरवाजा बंद है, Nitish Kumar को निश्चित तौर पर टेंटर हुक पे खड़ा करता है, क्योंकि जिस तरीके से वो आरजेडी से बार्गेन कर लेते थे, बीजेपी का भय दिखा करके, किसी के घर चले जा करके, कुछ ऐसे फैसले करके, वो शायद करने में अब उनको दिक्कत होगी। तो क्या बिहार की पॉलिटिक्स बदलने वाली है, ये आने वाले वक्त में पता चलेगा। लेकिन जिस तरीके से सीबीआई और ईडी के शिकंजे में लालू का परिवार फंसा है, जो आरोप लगे हैं, मुझे लगता है आरजेडी डिफेंसिव हुई है और यही कंडीशन Nitish Kumar को सूट करता है। लेकिन आपने सुना जो ओवैसी साहब हैं, उन्होंने क्या क्या कहा, उन्होंने कहा सिर्फ टोपी पहनने और शॉल पहन लेने से सब कुछ नहीं हो जाता।
बिल्कुल हम्म।
उन्होंने आरजेडी और जेडीयू दोनों को कटघरे में खड़ा किया है। विष्णु जी, बात बहुत साफ है, 2024 का चुनाव है, ये चिंता करने वाली बात तो जरूर है, लेकिन इसका, इस पे राजनीति का तड़का भी आने वाले समय में और लगेगा। आप कई तरह के आरोप और प्रत्यारोप का दौर देखेंगे, क्योंकि 40 सीट जो बिहार की है उस पर नजरें तमाम सियासी पार्टियों की है।
सबसे ज़्यादा पिसती है और सबसे ज़्यादा झेलती है। आपने सही कहा, अभी तो Nitish Kumar की कुर्सी पर कोई ख़तरा नहीं है और राज्य की सरकार पर भी कोई ख़तरा नहीं है, लेकिन जिस तरीके से ये आ, हुआ है दंगा और जिस तरीके का तल्ख रुख भारतीय जनता पार्टी ने अपनाया है और उसके साथ ही विपक्षी पार्टियों ने अपनाया है, तो इसको देखकर आपको लगता है कि, और ओवैसी जी ने भी आ, इनका nitish kumar का और आरजेडी की आलोचना की है जिस तरीके से दंगे की स्थिति को हैंडल किया गया, जो जनाधार है आरजेडी और जेडीयू का, उस पर इसके दंगे के प्रत्युत्तर में फर्क पड़ सकता है?
देखिए, सवाल यह है कि दंगे से क्या होता है, दंगे से कई सारी चीजें होती हैं। अब उस पर डिपेंड करता है कि कौन उससे लाभान्वित होता है।
हुआ था रामनवमी पर, लेकिन इस साल हुआ है। उन्होंने सवाल ये उठाया कि इस साल ये क्यों हुआ?
नहीं, वही वही बड़ा सवाल है कि आखिरकार जो कोई भी करता हो, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कोई भी करता हो, और इन्वॉल्व हो भी सकते हैं कुछ लोग, क्योंकि एक लोग एक केवल सियासी पार्टी का ही सदस्य नहीं होता, उस, उस उसका इन्वॉल्वमेंट बहुत सारी चीजों में होता है।
जी।
अब सवाल उठता है कि जो भी वजह थी, आपको जब पता था बंगाल में क्यों नहीं रोका जा सका, ये एक बड़ा सवाल है। और सबसे बड़ी बात है, मैं तो मानता हूं कि चलिए sasaram और nalanda तक ये रुक गया, अगर स्प्रेड और भी होता, क्योंकि कुछ शहरों में और इसकी धुआं दिखाई पड़ने लगी थी, तो समझिए कि क्या हो सकता था।
जी जी।
दंगे आज के सोसाइटी में होना निश्चित तौर पर ये इमेजिनेशन से भी परे है, और गरीब लोग इसके को ही दोषी ठहराया जाना चाहिए, चाहे वो किसी भी प्रदेश की सरकार।
पंकज जी, सारी जानकारी के लिए आपका शुक्रिया। बिहार से संबंधित सभी खबरों के लिए हमेशा जुड़े रहिए TV9 डिजिटल के साथ। यहीं आपको सबसे पुख्ता खबर और सबसे सही विश्लेषण देखने और सुनने को मिलेगा। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया। अब इजाज़त दीजिए।